नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है photo world pro चैनल में। मेरा नाम है अनिरुद्ध गुहा और आज हम देखेंगे DaVinci Resolve में कितने आसानी से झटपट हम अपने ऑडियो को सिंक कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपना ऑडियो किसी दूसरे डिवाइस में रिकॉर्ड किया है और आपने अपना वीडियो किसी दूसरे डिवाइस में। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मैं अभी अपना ऑडियो कंप्यूटर में रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक ऑडियो सिटीज़ फ्री सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करके। आप देख सकते हैं अभी मेरे स्क्रीन के अंदर कि मैं किस तरीके से रिकॉर्ड कर रहा हूँ अपने ऑडियो को इस सॉफ्टवेयर के अंदर। इन दोनों के ऑडियो रिकॉर्डिंग में काफ़ी डिफरेंस होंगी क्वालिटी में। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्रॉपर माइक लगा रखा है और लेकिन जो मेरे डीएसएलआर में ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मैं आपको टेस्ट जस्ट आपको समझाने के लिए अगर मैं अभी अपना डीएसएलआर का वॉल्यूम ऑन कर देता हूँ और देखिए उससे उस ऑडियो किस तरीके से रिकॉर्ड हुआ है वो एक बार हम समझ लेते हैं। वन टू थ्री। अब जो आप अभी अपना साउंड सुन रहे हैं वो मेरे डीएसएलआर से है। सो आप देख सकते हैं कितना फ़र्क है। अभी मैं आपको मेरी ऑडियो रिकॉर्डिंग जो मैंने कंप्यूटर से कर रहा हूँ वो मैं सुनाता हूँ। वन टू थ्री। अब जो आप ये साउंड सुन रहे हैं ये मेरे कंप्यूटर में रिकॉर्ड किया गया साउंड है जो मैं इस माइक के थ्रू कर रहा हूँ। तो आप ये देख रहे हैं दोनों में काफ़ी डिफरेंसेस हैं। अब मैं क्या करना चाहता हूँ कि इस साउंड को, ये जो मैंने साउंड यहाँ पे कंप्यूटर में रिकॉर्ड किया है, इस साउंड को मैं अपने जो डीएसएलआर से लिया गया वीडियोग्राफी है उसके साथ सिंक करना चाहता हूँ। तो चलिए झटपट देख लेते हैं हम ये काम किस तरह कर सकते हैं DaVinci Resolve में, बहुत ही आसान से कुछ स्टेप्स में। सो, सबसे पहले दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेना है आपके दो फाइल्स, जिस फाइल्स को आप एक दूसरे के साथ सिंक करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो फाइल सेलेक्ट कर लिए हैं, एक मेरा ऑडियो फाइल है और एक मेरा वीडियो फाइल है। वीडियो फाइल को बिना सिंक किए हुए ऑडियो से मैं अगर ड्रैग करके लेके आता हूँ अपने टाइमलाइन के ऊपर और फिर मैं इसे एक बार सुनता हूँ कि इसका ऑडियो इफेक्ट किस तरह से आ रहा है। जैसे मैंने इसे प्ले कर दिया। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारा YouTube channel photo world pro में। मेरा नाम है अनिरुद्ध गुहा। सो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑडियो की जो क्लियरिटी है उतनी अच्छी नहीं है। इसका कारण तो एक ये है कि ये डीएसएलआर के जो कैमरा में इनबिल्ड माइक है उससे लिया गया है और डीएसएलआर कैमरा मेरे से कम से कम आप ये लेके चलिए एक से डेढ़ फीट दूर पे था। सो, अब मैं क्या करता हूँ, मैं अब इसे सिंक करता हूँ अपने ऑडियो, जहाँ पे आप ये एक फ़ाइल देख रहे हैं, ये ऑडियो फाइल है जिसको मैंने रिकॉर्ड किया था माइक से और अपने कंप्यूटर में। सो, अब मैं इसे कैसे सिंक करूँगा, बहुत ही सिंपल तरीका है। आप इसे सिलेक्ट कीजिए, जिस जिस ऑडियो को आपको सिंक करना है आपके वीडियो फाइल से, दोनों को आप सिलेक्ट कर लीजिए और राइट क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपके पास एक ऑप्शन आता है ऑटो सिंक ऑडियो। सो ये जो ऑटो सिंक ऑडियो के अंदर आपके पास चार ऑप्शंस आते हैं। एक तो आता है based on time code. Time code के हिसाब से आप अपना ऑडियो को सिलेक्ट करना अगर चाहते हैं तो आपको ये सिलेक्ट करना पड़ेगा, based on time code and appended tracks, ये आपका दूसरा ऑप्शन आता है। एक तीसरा ऑप्शन आता है आपका based on wave form and the fourth option आता है based on wave form and append tracks. So मैं जो सबसे जो देखा हुआ है इन चारों में से जो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो आपको एक्यूरेट सिंक्रोनाइज करके देता है वो based on wave form and append आता है। सो, चलिए मैं इसे एक बार सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए इसके साथ ही साथ ये प्रोसेसिंग चालू कर देता है, ये पूरी साइड आपके क्लिप्स को एनालाइज करता है और आपके ऑडियो को सिंक कर देता है। अगर आपकी ऑडियो में अगर सिंकिंग नहीं होगी तो यहाँ पे आपको एक एरर मैसेज देगा। फॉर एग्जांपल आपने गलती से कोई दूसरे फाइल को आपके ऑडियो के साथ वीडियो के साथ सिंक करना चाह रहे होंगे तो आपको यहाँ पे एक गलत मैसेज देगा कि इट्स एन एरर, आपके इसके साथ सिंक नहीं हुआ है। अब हम देख लेते हैं कि सिंक करने के बाद हमारी फाइल को, हमारी जो वीडियो फाइल है वो किस तरह साउंड कर रही है। सो मैं फिर से क्या करूँगा, यहाँ से सेलेक्ट करके अब लेके आता हूँ टाइमलाइन पे वीडियो। अब आप एक चीज़ को ध्यान दीजिए, यहाँ पे आप, आप देखिए, यहाँ पे आपके पास अभी दो ऑडियोज़ आ गए हैं, एक जो आपने माइक से लिया है और जो दूसरा ये आपका जो डी एस एल आर के थ्रू है। सो अब मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा फर्स्ट वाला जो ऑडियो है मैं इसे अभी एक बार म्यूट कर देता हूँ और मैं यहाँ से अभी प्ले करता हूँ अपना सिंक किया हुआ वीडियो। अब आप देखिए, अब आप सुनिए। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारा YouTube channel photo world pro में। मेरा नाम है अनिरुद्ध गुहा। तो चलिए आज हम देख लेते हैं। सो दोस्तों आपने सुना कितनी बेहतर हो गई है आपकी वीडियो की ऑडियो क्वालिटी। सो दोस्तों आपने देखा कितनी आसानी से आपने अपने ऑडियो को सिंक कर लिया DaVinci Resolve में। कुछ तो सॉफ्टवेयर्स ऐसे हैं मार्केट में जो पेड वर्जन के सॉफ्टवेयर्स हैं, लेकिन आप अगर उसमें अपने ऑडियो को सिंक करने जाओगे तो आपको बहुत मुश्किलें आएंगी। जबकि DaVinci Resolve एक फ्री सॉफ्टवेयर है, होने के बावजूद भी इसके अंदर इतनी आसान से फीचर्स दिए गए हैं जिससे आप अपने ऑडियो को बहुत ही झटपट आराम से सिंक कर सकते हैं अपने किसी भी वीडियो फाइल के साथ। सो, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और हो सके तो अपने यारों दोस्तों के साथ शेयर कर लेना अगर वो भी वीडियो एडिटिंग लाइन पे हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जाने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाएंगे अगर आप नए हैं। तो फिर से मुलाकात होगी जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।